वैशाली के महनार इलाके में रविवार शाम तक्रीबन सारे आठ बजे एक जबरदस्त सरग दुर घटना घटी जहां पर एक अनियंति ट्रक ने कई लोगों को कुचल दिया जिसमें आठ लोगों की मौत हो गई उनाठ लोगों की जिनकी मौत हुई है उनमें छोटी छोटी मासूम बच्चिया है जिनकी उनमें 6 साल से 12 साल के बीच है और दो लड़के हैं यानि की पुरुष है जिनकी मौत हुई है वैशाली सरग दुर घटना आठ मौत और एक पीपल का पेर दरसल पीपल की पेर की कहान था यह शायद लोगों को अंदाजा भी नहीं हो गाए आप देखिए ग्राउंड जीरो पर हमिस्वक मौजूद हैं आप हम दिखा रहे हैं कि कल जब ट्रक हाजीपूर के तरफ से आ रहा था और महनार के तरफ जा रहा था तो इसी पीपल के पेड के पीछे एक धार्मिक आ और देख सकते हैं हर तरफ जो है बिखरे हुए चपल दूते एक होन के निशान और यह पीपल का पेर आप यहां देखे पीपल के पेड से आकर वो ट्रक टकराता हैं अभी मांस के लोथरे अभी मीब को धेस्च पेड़् पर आपको दिख सकते हैं और किस तरीका से पेड़ यह नजर आ रहा होगा लेकिन अगर यह पीपल के पेड़ से वह अन्य अंत्रिक ट्रक नहीं टकराया होता तो फिर आपको हम दिखाते हैं कि क्या हो सकता था क्योंकि इस पीपल के पेड़ के ठीक पीछे देखे आपको हम दिखा रहे हैं ठीक पीछे यहां पर तकरीबन दो सौ लोग बैठे हुए थे यहां पर जब पूजा अर्चना चल रही थी धार्मिक आयोजन यहां पर हुआ था तो दो सौ लोग यहां बैठे थे और अगर यह पेड़ ना होता वो ट्रक इस पीपल की पेड़ से नहीं टकराया होता तो वो ट्रक कई लोगों पर जो है वो चड़ गया होता और मौत का आकरा जो है कितना ज्यादा होता यह अंदाजर लगाया जा सकता है लेकिन बेहत अफसोस की बात है कि आठ लोगों की इस घटना में मृत्य हो गई लेकिन इस पीपल के पेड़ के कारण कई लोगों की जिंदगी जो है वो बच भी गई है कोई पीपल का पेड़ अगर नहीं होता वो ट्रक इस पेड़ से नहीं टकराया होता तो मौत का आकरा कई गुना जादा हो सकता था क्यामर पॉसें नदीम आलम के साथ रोहिट सिंग, महनार वैशाली आज़ करें